Alright guys, greetings. So once again I'm your language trainer Dr. Rajesh_risamiya right here और हम लोग हाजिर हो चुके हैं अपने आज के एक और नए वीडियो को लेकर। देखिएगा, कल टेंसेस के पार्ट फर्स्ट में हम लोगों ने सीखा था कि कंटिन्यूअस टेंस के सेंटेंसेस हम लोग कैसे प्रिपेयर करेंगे और किसी भी टेंस के regarding we need to learn only three points. The very first one is all about its ID, यानी कि हिंदी के सेंटेंस में कंटिन्यूअस टेंस की आईडी मैंने आपको बताई थी कि भाई क्रिया के साथ में, हिंदी के सेंटेंस में क्रिया के साथ में रहा से रिलेटेड वर्ड मिलेगा तो इससे हमें यह पता चलेगा कि ये जो टेंस है ये हमारा कंटिन्यूअस टेंस है, राइट। और उसके साथ वाले वर्ड से हमें ये पता चलेगा ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, पास्ट या फ्यूचर कंटिन्यूअस है। खैर, वो काम हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। अभी जो मुद्दे की बात है वो है यूसेज। क्या यूसेज? हमें यूसेज सीखने हैं कि भाई कंटिन्यूअस टेंस के, खास करके अगर मैं बात करूं प्रेजेंट कंटिन्यूअस की, तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के यूसेज क्या है, यानी कि, uh, at what times we use present continuous. पहला जो इसका पॉइंट है, हम लोग बोलेंगे when any work is going on. क्या? When any work is going on at the time of speaking, at the time of speaking, यानी कि जब कोई भी काम बोलते टाइम लगातार हो रहा है, like I am teaching, you are studying, तो जब मैं बोल रहा हूं तो मैं पढ़ा रहा हूं, जब मैं बोल रहा हूं तो आप पढ़ रहे हो, तो मेरा आपको पढ़ाने का और आपके पढ़ने का काम क्या है, बोलते टाइम लगातार हो रहा है, तो ऐसी अवस्था में वी यूज प्रेजेंट कंटिन्यूअस। दूसरा जो पॉइंट बनेगा वो ये बनेगा कि when any work is going on but not necessarily at the time of speaking. क्या भाई? Not necessarily at the time of speaking. Like मैं आपको कहूं कि आजकल मैं एक नॉवेल लिख रहा हूं, तो I am writing a novel nowadays. क्या भाई? I am writing a novel nowadays. ये इसका सेकंड यूसेज हुआ। थर्ड पॉइंट की अगर मैं बात करूं, टू शो नियर फ्यूचर। क्या भाई? To show near future. Future हमारा दो तरीके का होता है भाई, एक होता है, अ, फार फ्यूचर, एक होता है नियर फ्यूचर। अगर मैंने कहा कि मैं शिमला जाऊंगा तो मैं भी दो तीन चार पांच महीने के बाद में जाऊंगा, लेकिन मैं आपको पढ़ा रहा हूं और अभी मेरा पीस ऑफ चौक है वो खत्म हो गया। अगर मैं अपना पीस ऑफ चौक लाऊंगा तो मैं भी तब तक हमारा सेशन जा चुका होगा, टाइम जा चुका होगा, तो मैं अपना चौक लाऊंगा नहीं, मैं चौक लाने वाला हूं, तो मैं क्या बोलूंगा? I am going to.
bring a piece of chalk. तो कोई भी चीज नियर फ्यूचर में जो होने वाली है उसको दिखाने के लिए we use present continuous. Fourth point क्या है कि भाई किसी की जो हैबिट है, बैड हैबिट है किसी की, वो इच्छा के खिलाफ दिखाने के लिए हम लोग प्रेजेंट कंटिन्यूअस का यूज करते हैं। हम लोगों ने पहले पढ़ा कि वह हमेशा झूठ बोलता है, तो ऑलवेज, जनरली, यूजुअली आदि वर्ड्स के साथ में हम लोगों ने बोला था, सीखा था कि वर्ब की पहली फॉर्म लगानी है, लेकिन he is always telling a lie is the right answer. तो बाय सम एंड लार्ज, यानी कि मोटा मोटी तौर पर हमारे प्रेजेंट कंटिन्यूअस के ये फोर यूसेज हैं। तो इनकी प्रैक्टिस हम लोग आगे करेंगे, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि भाई कोई भी काम जो बोलते टाइम लगातार हो रहा है या कोई भी काम लगातार हो रहा है but not necessarily at the time of speaking, या टू शो नियर फ्यूचर, या किसी गलत हैबिट को इच्छा के खिलाफ दिखाने के लिए वी यूज प्रेजेंट कंटिन्यूअस। तो टेंसेस की अगर मैं बात करूं तो कंटिन्यूअस टेंस हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। अभी जो बारी है वो है परफेक्ट टेंस की। किसकी है भाई? परफेक्ट टेंस की। जब मैंने आपको कंटिन्यूअस टेंस करवाया था तो मैंने बोला था कि आ, भाई जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, आप पढ़ रहे हो, आवाज आ रही है, यानी कि मेरा आपको पढ़ाने का, आपका पढ़ने का, आवाज के आने का काम क्या है? कंटिन्यू है। जब कोई भी काम लगातार चल रहा है तो वो हमारे कौन से वाले टेंस में आ गया? कंटिन्यूअस में। But it is not so मैं यहां खड़ा होकर के आपको पढ़ाता ही रहूंगा या आप अभी पढ़ते ही रहेंगे या आवाज लगातार आती ही रहेगी। इट मींस एक टाइम ऐसा आएगा जहां मेरा आपको पढ़ाने का, आपका पढ़ने का और बाहर से आवाज के आने का काम क्या हो जाएगा? कंप्लीट हो जाएगा, कंफर्म्ड हो जाएगा, बोले तो परफेक्ट हो जाएगा। जब कोई भी काम हमारी पूर्णता के भाव में आ जाता है तो वो कौन से वाले टेंस में आ जाता है भाई? परफेक्ट में। और किसी भी टेंस के regarding we need to learn only three points. The very first one is all about its ID. कोई भी हिंदी का सेंटेंस हमारा परफेक्ट टेंस का है ये पता कैसे चलेगा? कंटिन्यूअस का कैसे पता चला था? हिंदी के सेंटेंस में क्रिया के साथ रहा से रिलेटेड वर्ड आया था। यहां पर हम लोग क्या बोलेंगे कि भाई हिंदी के सेंटेंस में क्रिया के साथ लगभग चुका या लिया से रिलेटेड वर्ड आएगा और इसके साथ वाले वर्ड से हमें यह पता चलेगा ये भाई प्रेजेंट परफेक्ट है, पास्ट परफेक्ट है या फ्यूचर परफेक्ट है। इनके साथ वाला वर्ड अगर है से तो रिलेटेड है तो वो हो गया प्रेजेंट परफेक्ट, था से रिलेटेड है तो वो हो गया भाई पास्ट परफेक्ट, और होगा से रिलेटेड है तो वो हो गया फ्यूचर परफेक्ट। दूसरा पॉइंट क्या है? स्ट्रक्चर। जब कभी भी हम लोग परफेक्ट टेंस का एक सेंटेंस बनाएंगे तो भाई हम सबसे पहले यूज करेंगे सब्जेक्ट। क्या लगाएंगे भाई? फिर लगाएंगे हेल्पिंग वर्ब। क्या लगाएंगे? Helping verb. After that we are going to use verb third form and later on it is all about our object.
देखिएगा, मैंने आपको बताया था इंग्लिश का कोई भी जो हमारा सेंटेंस बनेगा उसका पैटर्न क्या होता है, एस वी ओ, यानी कि सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट। बट ये जरूरी नहीं कि जो हमारा पैटर्न हो वो एस वी ओ ही हो, ये हमारा वी एस ओ भी हो सकता है। कैसे? There was sitting an old lady under the tree. तो यहां पर एन ओल्ड लेडी है, ये हमारी वर्ब के बाद आई है, यानी कि जो सब्जेक्ट है ये वर्ब के बाद आया है, तो इसको इंग्लिश में इन्वर्जन बोला जाता है। क्या बोला जाता है? इन्वर्जन। तीसरा पॉइंट क्या था हेल्पिंग वर्ब्स का? प्रेजेंट की बात करूं तो we have got two helping verbs right here, has and have, and we always use our helping verbs with with our subject according to our subject. अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर तो है तो लगा दो हैज, अगर ये प्लूरल है तो लगा दो have. With I and you we are going to use have. Past में परफेक्ट की only one helping verb is there, that is all about had, and you can use it anyhow. यहां पर दो हैं भाई, will have and shall have. लोग कहते हैं कि शैल वाली जो हमारी हेल्पिंग वर्ब्स हैं वो किसके साथ आती हैं? आई और वी के साथ, और बाकी with rest of the subjects we use will have. लेकिन ये कोई जरूरी नहीं है। अभी तीनों ही चीजें अपने पास हैं। अभी कोई अगर इसका मैं एक सेंटेंस यहां हिंदी में लिख दूं तो I hope हम लोग इंग्लिश में बनाने की लेट्स ट्राई। भाई रविता फुटबॉल खेल रही थी, है ना, तो अभी क्या है, रविता फुटबॉल खेल चुकी है। सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइएगा, क्या ये वाक्य हमारा परफेक्ट टेंस का है? जी बिल्कुल है। कैसे पता चला? आहा, ये नहीं बोलना है कि इसके अंत में चुका चुके चुकी आ गया है, नहीं भाई, क्रिया के साथ, क्रिया क्या है? खेलना, क्रिया के साथ चुका से रिलेटेड वर्ड आ गया है तो ये परफेक्ट है। अभी अगर ये फाइंड आउट करना है कौन से वाला परफेक्ट है, तो भाई ये प्रेजेंट परफेक्ट है, क्योंकि इसके साथ वाला वर्ड किससे रिलेटेड है? है से रिलेटेड है। अगर ये हमारा प्रेजेंट परफेक्ट है तो हेल्पिंग वर्ब भी किसकी आएगी भाई? प्रेजेंट परफेक्ट की आएगी। और प्रेजेंट में परफेक्ट की कितनी हेल्पिंग वर्ब्स है भाई? दो हैं, कौन कौन सी? हैज और हैव। तो स्ट्रक्चर के हिसाब से सबसे पहले मैं क्या लगा दूं? सब्जेक्ट। अभी फुटबॉल कौन खेल चुकी है? रविता, तो रविता लिख दूं, ये आ गया भाई रविता। अभी रविता सिंगुलर है या प्लूरल है? ये सिंगुलर है, तो सिंगुलर के लिए क्या आएगा? हैज। फॉर्मूले के हिसाब से देखिएगा, सब्जेक्ट हो गया, हेल्पिंग वर्ब होगी, वर्ब की थर्ड फॉर्म। 95% वर्ब्स ऐसी हैं जिनके पीछे ईडी डी लगा दो तो सेकंड और थर्ड फॉर्म बन जाएंगी। खेलना क्या होता है? प्ले, साथ में क्या लगाना है? ED. Ravita has played, Ravita खेल चुकी है। अगर ऑब्जेक्ट चाहिए तो पूछ लो क्या? फुटबॉल, तो ये आ गया भाई फुटबॉल। आगे कुछ है? नहीं जी। फुल स्टॉप लगा दूं? लगा दो जी। फुल स्टॉप क्यों लगाया? क्योंकि जो हेल्पिंग वर्ब है, जो हेल्पिंग वर्ब है वो हमारे सब्जेक्ट के बाद आई है। अगर ये सब्जेक्ट से पहले आती तो पीछे इंटरोगेशन मार्क लगाना पड़ता। यस और नो?
अगर यहाँ पर होता कि रविता फुटबॉल खेल चुकी थी तो क्या ये अब भी आपका परफेक्ट है? जी बिल्कुल परफेक्ट तो है, लेकिन कौन से वाला? पास्ट। और अगर ये पास्ट परफेक्ट है तो हेल्पिंग वर्ब भी किसकी आएगी? पास्ट परफेक्ट की। और कौन सी है? हेड। तो यानी कि बाकी फॉर्मूला सेम रहेगा, चेंज होएगी तो सिर्फ एक चीज, that is all about your helping verb. तो यहाँ हैज की बजाय क्या आ जाता? Had. Ravita had played football. अगर होता कि रविता फुटबॉल खेल चुकी होगी तो Ravita will have played football. इसी के साथ हर एक टेंस के सिर्फ तीन ही पॉइंट्स याद करने हैं। कौन कौन से? ID, structure and helping verbs, that's it. Total हमारे बारह टेंसेस हैं, उनमें से छह हम लोग कर चुके हैं। तो आइए एक बार रुक करते हैं किस चीज का? परफेक्ट कंटिन्यूअस। इससे पहले let me tell you one thing, मेरा एक बेस्टी है गोल्डी। अब Goldie is truly good for nothing. अभी मैं गोल्डी के घर गया तो मैंने देखा लाइफ में पहली बार भाई लड़का पढ़ाई कर रहा था। अब मैंने सोचा इसको भाई डिस्टर्ब क्यों किया जाए, तो मैं उसके पास में चेयर लेकर के I sat in the chair. क्या? I sat in the chair. यहाँ पर ऑन द चेयर क्यों नहीं बोला? क्योंकि उस चेयर की साइड आर्म्स थी। अगर उसकी साइड आर्म्स नहीं होती तो मैं बोलता कि भाई I sat on the chair, right. तो हुआ क्या, कुछ देर के बाद उसके पापा आए, डोरबेल बजी, उसके पापा आए और जैसे ही उसने दरवाजा खोला तो उसके पापा ने पूछा, हाँ भाई क्या कर रहा है? और उसने बोला पढ़ाई कर रहा हूं। तो उसके बापू ने उसको एक दिया, ये फटाक। अब आई वाज आल्सो अमेज्ड कि लाइफ में पहली बार तो बंदा पढ़ाई कर रहा है, आज ही इसको कूट दिया। तो कैन यू टेल मी उसको क्यों पीटा? देखिए मैं आधे घंटे से बैठा देख रहा था, बंदा पढ़ाई कर रहा था, लेकिन फिर भी पिटा। क्यों? क्योंकि काम तो वो कंटिन्यूअसली कर रहा था लेकिन परफेक्टली नहीं कर रहा था। अगर वो अपने पापा को यह कहता कि आधे घंटे से पढ़ाई ही तो कर रहा हूं, तो शायद उसके बापू नहीं पीटते, क्योंकि उसके बापू के माइंड में एक बात गई, जैसे ही मेरा आना होता है इसका बुक उठाना होता है, जैसा ही मेरा आना होता है इसका किताब उठाना होता है। अगर वो ये तो कहता कि ये काम कंटिन्यूअसली कर रहा हूं मैं और ये परफेक्ट तरीके से अगर वो बताता तो ये काम हमारे किस कौन से वाले टेंस में आता? परफेक्ट कंटिन्यूअस में। देखिए किसी भी टेंस के रिगार्डिंग तीन ही चीजों की जरूरत है। आईडी, इसकी आईडी क्या है भाई? कि भाई क्रिया के साथ में हम लोग से रहा से रिलेटेड वर्ड इसके अंदर मिलेगा और साथ वाले वर्ड से हमें क्या पता चलेगा ये प्रेजेंट का है, पास्ट का या फ्यूचर का, राइट। दूसरा पॉइंट क्या है? स्ट्रक्चर। सबसे पहले हम लगाएंगे सब्जेक्ट, क्या लगाएंगे भाई? सब्जेक्ट। फिर लगाएंगे हेल्पिंग वर्ब, क्या लगाएंगे? उसके बाद we are going to use V one plus I N G, क्या लगाएंगे?
After that we are going to use object. क्या लगाएँगे? अभी यहाँ तक का ये फॉर्मूला है, कौन से वाले टेंस का है? कंटिन्यूअस का है, लेकिन हम कौन सा कर रहे हैं? परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो यहाँ पर हम लोग दो चीज और लगा देंगे, आइदर सिंस और फॉर प्लस टाइम वर्ड। ये फॉर्मूला हमारा बन गया कंप्लीट। उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब्स थी। अभी जो हेल्पिंग वर्ब्स कौन कौन सी थी, परफेक्ट की कौन कौन सी हेल्पिंग वर्ब्स हमने ली थी भाई? यहाँ पर क्या थी? प्रेजेंट में हैज और हैव थी। किसकी थी भाई? परफेक्ट की थी। लेकिन ये हम कौन सा कर रहे हैं? परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो भाई हम क्या करेंगे, helping verb, helping verb of perfect plus एक वर्ड जोड़ देंगे बीन। क्या जोड़ देंगे? तो ये क्या बन गया? हैज बीन। यहाँ क्या बन गया? Have been. इधर परफेक्ट की एक ही थी हैड, और साथ में जोड़ना क्या है? बीन। इधर दो थी विल हैव और शैल हैव, तो ये इधर क्या बन गई भाई? विल हैव बीन और बिल्कुल भाई बिल्कुल शैल हैव बीन। शैल वालियों का हमें पता है आई और वी के साथ में लगा दो, with rest of the subjects use will have been, had been को anyhow you can use it. और जो हैव बीन है वो आएगी भाई प्लूरल के साथ विद आई और यू के साथ, हैज बीन आएगी भाई सिंगुलर के साथ। अच्छा, सिंस कब लगाना है, फॉर कब लगाना है? लोग ये कहते हैं भाई डेफिनेट टाइम है, इनडेफिनेट टाइम है, ये है वो है। हमें इतना लंबा चौड़ा हिसाब किताब नहीं करना, हमें सिर्फ ये देखना है। मेरे लिए एक टफ टास्क है कैलकुलेट करना। क्या कैलकुलेट करना? यानी कि अगर मैं मुझे कैलकुलेशन करनी तो पड़े तो मुझे ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, और ज्यादा लेटर्स किसमें है? सिंस में। देखिए वो टिपिकल तरीका नहीं बता रहा मैं आपको, टाइम वाला तरीका नहीं बता रहा भाई। कैलकुलेशन करनी तो पड़े तो ज्यादा मेहनत होगी, ज्यादा लेटर किसमें है? सिंस में। तो कैलकुलेट करनी तो पड़े तो सिंस लगा दो, और कैलकुलेशन करके दे रखी है तो भाई मेहनत कम है, लेटर कम किसमें है? फोर में, तो उठा करके फोर लगा दो। जैसे वो कहे कि वह उन्नीस सौ नवासी से पढ़ा रहा है, अब 1989 से लेकर के 2022 तक कितना टाइम हो गया, कितने साल हो गए, कैलकुलेट करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, ज्यादा मेहनत होगी तो भाई ज्यादा लेटर्स हैं सिंस में, उठा करके सिंस लगा दो। या पार्ट ऑफ द डे दे रखा है, जैसे वह सुबह से खेल रहा है, वह शाम से खेल रहा है, कल से ये काम कर रहा है, तो हम क्या करेंगे भाई, सिंस लगा देंगे, और अगर कैलकुलेशन करके दे रखी है तो फोर लगा देंगे। कैसे? रविता दो घंटे से फुटबॉल खेल रही है, यह सिर्फ आपको समझाने के लिए है, ठीक है। रविता दो घंटे से फुटबॉल खेल रही है। सबसे पहले बताइएगा क्या ये वाक्य हमारा परफेक्ट कंटिन्यूअस का है? जी बिल्कुल है। कैसे पता चला? से रहा ये हो गया भाई, और वर्ब हमारी ये हो गई। कौन से वाला है? प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस है, तो हेल्पिंग वर्ब भी किस, किसकी आएगी? प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस की। कौन कौन सी है? हैज बीन और हैव बीन। फॉर्मूले के हिसाब से क्या लगा दूँ? सब्जेक्ट। दो घंटे से फुटबॉल कौन खेल रही है? तो लिख दूँ रविता, ये आ गया रविता। रविता के साथ क्या आएगा भाई? हैज बीन।
आगे क्या है? वर्ब की पहली फॉर्म, खेलना क्या होती है भाई? प्ले। साथ में क्या लगाना है? ING. Ravita has been playing, object चाहिए तो पूछ लो क्या? फुटबॉल। अभी सिंस लगाऊं या फोर लगाऊं? कैलकुलेशन करके दे रखी है तो भाई फोर लगा दिया है। Ravita has been playing football for कितने टाइम से भाई? फॉर टू आवर्स। अगर होता कि रविता दो घंटे से फुटबॉल खेल रही थी तो क्या आता भाई? Ravita had been playing football for two hours. Ravita दो घंटे से फुटबॉल खेल रही होगी। Ravita will have been playing football for two hours. I hope बात आपको समझ आई। तो आइए हम लोग रुक कर लेते हैं अभी, कुछ एक्सरसाइज है, कुछ हमारे सेंटेंसेस हैं। Let's go for it. देखो भाई, मैं आम खा रहा हूं, अभी खाना क्या है? क्रिया। इसके साथ में किससे रिलेटेड वर्ड आया? रहा से रिलेटेड, तो ये कौन से वाला हो गया भाई? कंटिन्यूअस हो गया। ये है से रिलेटेड है भाई, तो यानी कि ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो गया। तो फॉर्मूले के हिसाब से क्या लगाना है? सबसे पहले सब्जेक्ट, आम कौन खा रहा है भाई? मैं खा रहा हूं, तो आई। और प्रेजेंट कंटिन्यूअस में हेल्पिंग वर्ब्स कौन कौन सी थी? Is M R, आई के साथ कौन सी आएगी? एम। अभी वर्ब की पहली फॉर्म क्या थी भाई खाने के लिए? ईट, ठीक है, ईट हो, टेक हो, क्या ईट हो या टेक हो, जो भी है। आम ईट आ गया और साथ में क्या लगाना है? आईएनजी। तो मुझे ये बताइए डबल टी आएगा नहीं आएगा? नहीं आएगा। I am eating, मैं खा रहा हूं, ऑब्जेक्ट चाहिए तो पूछ लो क्या? अ मैंगो हो गया। अगर होता कि मैं आम खा रहा था तो I was eating a mango, मैं आम खा रहा हूंगा। I shall be eating a mango. बात समझ आई? I hope आपको समझ आई। रमेश फुटबॉल खेल रहा है, कंटिन्यूअस का है, कौन से वाला कंटिन्यूअस है? प्रेजेंट का है। तो भाई कौन फुटबॉल खेल रहा है? रमेश। रमेश एक वचन है, बहुवचन है, तो इज लगा दूं। रमेश इज, खेलने की वर्ब क्या है? प्ले। तो ये आ गया प्ले, साथ में क्या लगाना है? ING. Ramesh is playing, Ramesh खेल रहा है। ऑब्जेक्ट चाहिए तो पूछ लो क्या?
फुटबॉल।
ये आ गया फुटबॉल। अगर होता रमेश फुटबॉल खेल रहा था तो भाई
Ramesh was playing.
Ramesh was playing football, Ramesh football खेल रहा होगा।
Ramesh will be playing football.
Ramesh will be playing football. जी बिल्कुल। साथ में अपने अपने स्कूल का नाम लिखते चलिएगा, अपना नाम लिखते चलिएगा। चलिए, वह पढ़ रही है, लड़की है तो शी, देखो पढ़ना वर्ब हो गई, रही आ गया, कंटिन्यूअस है, कौन से वाला? प्रेजेंट है, इज एम आर में से आएगा। वह लड़की है तो भाई शी अकेली है तो इज आ गया। पढ़ना क्या होता है? रीड होता है भाई, साथ में क्या आएगा? आईएनजी आएगा। She is reading, क्या पढ़ रही है ये तो पता नहीं है। अगर न्यूज़पेपर पढ़ रही है तो she is reading newspaper, लेकिन है नहीं तो छोड़ दो। वह पढ़ रही थी, she was reading, वह पढ़ रही होगी, बिल्कुल भाई, वह जयपुर जा रहा है।
Will be reading.
देखिए, जाना वर्ब है, रहा आ गया। है है तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस यानी कि ही इज जाना क्या है? गो साथ में क्या आएगा? आईएनजी ही इज़ गोइंग वह जा रहा है। कहां जा रहा है? तो जयपुर। अगर होता कि वह जयपुर जा रहा था, he was going to Jaipur, वह जयपुर जा रहा होगा।
He was going. He will be going to Jaipur.
तो आप कमेंट सेक्शन में फटाफट टाइप करके मुझे लिख कर लिख भेजिएगा। बिल्कुल अपना नाम, अपने स्कूल का नाम लिखिएगा। और जो जो नए स्कूल्स के बच्चे अभी जुड़े हैं तो उनका स्वागत है भाई। आ, मैं भी अभी फटाफट मैं कमेंट्स आपके नहीं पढ़ पाऊंगा, लेकिन मेरी टीम बैठी है वो आपको अभी अभी जवाब दे देगी। चलिएगा, क्या तुम खेल रहे हो? देखो भाई, पहले अगर हम ये कहें कि तुम खेल रहे हो, खेलना रहे कंटिन्यूअस हो गया, हो प्रेजेंट की बात है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो गया, इज एम आर आएगा। अगर कंटिन्यूअस ये बनाना है हमारे को इंटरोगेटिव सेंटेंस, तो जो हेल्पिंग वर्ब है वो उठा करके सब्जेक्ट से बाहर ले आओ। तो भाई तुम यानी कि यू, यू के साथ में कौन सी आएगी? आर आएगी। तो आर पहले लगा लेते हैं यहां पर, आर यू। खेलना क्या है भाई? प्ले, साथ में क्या लगाना है?
I
आईएनजी। आर यू प्लेइंग, और पीछे क्या आएगा? इंटरोगेशन मार्क आएगा। बिल्कुल भाई, देखिएगा, अगर मैं कहता क्या तुम खेल रहे थे, तो बिल्कुल वर यू प्लेइंग, क्या तुम खेल रहे होगे, विल यू बी प्लेइंग।
Were you playing?
बिल्कुल भाई, बहुत ही बढ़िया। चलिएगा, बूंदा बांदी हो रही है। देखो भाई, बारिश होना रेन कहलाता है, इट्स रेनिंग, लेकिन ये बूंदाबांदी, हल्की बूंदाबांदी जो होती है, डाउनपोर जो होती है, उसको ड्रिजलिंग बोला जाता है। तो हम लोग क्या बोलेंगे? इट्स ड्रिजलिंग। ठीक है, अगर होता कि बूंदाबांदी हो रही थी तो इट वॉज ड्रिजलिंग, बूंदाबांदी हो रही होगी, it will be drizzling.
It will be.
चलिए, सीता गाय का दूध निकाल रही है, दूध निकालना वर्ब है, रही आ गया, प्रेजेंट वो है कंटिन्यूअस, कौन से वाला है? प्रेजेंट कंटिन्यूअस। हेल्पिंग वर्ब्स कौन कौन सी हैं? इज एम आर। तो काम कौन कर रही है? सीता, तो ये आ गया सीता। प्रेजेंट कंटिन्यूअस में इज एम आर तीन हेल्पिंग वर्ब्स हैं, सीता के साथ कौन सी आएगी? इज आएगी। सीता इज, दूध निकालना मिल्क होता है भाई, मिल्क दूध होता है, दूध निकालना भी मिल्क होता है, तो साथ में आईएनजी भी लगाना है। सीता इज मिल्किंग, क्या दिखाओ? अगर होता सीता दूध निकाल रही थी, Sita was milking the cow, Sita दूध निकाल रही होगी।
Was milk. Sita will be milking.
बिल्कुल बहुत ही बढ़िया भाई। क्या वह बाजार नहीं जा रहा है? देखिए जाना वर्ब है, रहा आ गया, कंटिन्यूअस है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, ठीक है, इज एम आर आएगा, वह के साथ में क्या आएगा? इज आएगा, तो भाई इज ही जाना क्या है? हाँ लेकिन नोट भी आ गया है तो भाई नोट यहाँ पर लिख देते हैं, क्या? इज़ ही नोट जाना क्या है? गो साथ में क्या लगाना है? ING is he not going कहाँ? To market is he not going to market और पीछे इंटरोगेशन मार्क जो बच्चे spoken english करते हैं, जिन भी स्कूल्स के बच्चे जुड़े हैं आइदर मैं वहाँ जाता हूँ या मैं, हमारे ट्रेनर्स जाते हैं english zone के तो आप लोगों ने इनकी प्रैक्टिस बखूब बखूबी की होगी। And to be very frank लोग कुछ लोग कह सकते हैं कि भाई आप रट्टा मार रहे हो, रट्टा नहीं मारते हैं actually it is called practice practice करते हैं and you guys are doing truly very well एक दिन ज़रूर मुलाकात होगी आपके अपने कैंपस में, हम लोग आएँगे और वहाँ बिल्कुल फेस टू फेस मिलेंगे भाई आपसे। वह तुम्हें गाली दे रहा है। देखिए, गाली देना वर्ब है, रहा आ गया कंटिन्यूअस है, कौन सा वाला प्रेजेंट कौन दे रहा भाई? वह, यानी कि ही। ही के साथ में इज़ एम आर में से क्या आएगा? इज़ अब्यूज होता है भाई। और आईएनजी साथ में आ गया तो ही इज़ अब्यूजिंग किसको दे रहा है भाई? You full stop आ गया। मैं देख रहा हूँ। कौन देख रहा है? मैं। I am आई के साथ एम आएगा। देखो और सी का मतलब क्या होता है भाई? देखना होता है भाई। लुक का मतलब क्या होता है भाई? देखना होता है। वॉच का मतलब क्या होता है भाई? देखना होता है। ऑब्जर्व का मतलब क्या होता है भाई? देखना होता है। नोटिस का मतलब क्या होता है भाई? देखना होता है। ग्लैंस का मतलब क्या होता है भाई? देखना होता है। व्यू का मतलब क्या होता है भाई? देखना होता है। ग्लेयर का मतलब क्या होता है भाई? देखना होता है। स्टेयर का मतलब क्या होता है भाई? देखना होता है। गेज का मतलब क्या होता है भाई? देखना होता है। लेकिन कैसे? पहली बात तो ये इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर कोई भी सिनोनिम नाम की चीज़ नहीं होती, लेकिन चला आ रहा है, हमें भी करवाने पड़ते हैं दैट्स इट सी का मतलब होता है नॉर्मल देखना। लुक का मतलब होता है एक जगह से ध्यान हटाकर दूसरी जगह पर देखना। जब टीचर्स लोग आपको कहते हैं look on the white board यानी कि वहाँ से ध्यान हटाओ और यहाँ देखो। वॉच का मतलब क्या है? एक ऐसी चीज़ को देखना जो लगातार हिलती डुलती है। टीवी देखते हैं, एक सीन आता है, दूसरा जाता है राइट ऑब्जर्व का मतलब क्या है? गहराई से निरीक्षण करना। नोटिस का मतलब क्या है? कि आप कुछ देख रहे थे, अपने आप आपके सामने कुछ आ गया तो आपने उसको नोटिस किया, ठीक है? ग्लैंस का मतलब क्या है? लाइक मुझे अभी लगा कि दरवाजे के सामने से कोई गुजरा, ये तो पता लग गया कोई गुजरा है, लेकिन उसकी एक झलक दिखी, गहराई से मुझे नहीं दिखा तो ये ग्लैंस हो गया। व्यू का मतलब क्या है? जहाँ मैं खड़ा हूँ और जहाँ तक मैं देख सकता हूँ that is called a view glare और स्टेयर का मतलब है गुस्से से देखना, लेकिन एक में फेशियल एक्सप्रेशंस के साथ में देखा जाता है, दूसरे में विदाउट फेशियल एक्सप्रेशंस कई बार होता है कि कोई आदमी आपको देखे जा रहा है, लेकिन अंदर अंदर वो गुस्सा है। तो अब आपको कमेंट करके बताना है, इसको ग्लेयर बोला जाता है या स्टेयर बोला जाता है। गेज का मतलब होता है घूरना, एक टकी लगाकर देखना, राइट? तो मैं देख रहा हूँ तो आम सीइंग कर देते हैं बिल्कुल। सी मीन्स देखना और साथ में क्या आ गया आईएनजी। अगर होता कि मैं देख रहा था तो I was seeing, मैं देख रहा हूंगा आई शैल बी सीइंग। यहाँ पर अगर आप विल बी भी लगा देते हो तो भी कोई इशू नहीं है, ठीक है।
अभी परफेक्ट के आपके ये एक्सरसाइज आ चुकी है। कल एक्चुअली हम थोड़ा सा जल्दी जल्दी हम लोगों ने कर लिया था ओइंग टू एनी इमरजेंसी, तो आज मैं आपके दोनों या मे बी अगर पॉसिबल हुआ तो तीसरे वाले टेंस की यानी कि परफेक्ट कंटिन्यूस की भी हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। तो एक बार फटाफट देखिएगा। अब मैं आम खा चुका हूं, खाना हो गया, चुका से रिलेटेड आ गया तो परफेक्ट है। कौन से वाला? प्रेजेंट परफेक्ट है। प्रेजेंट परफेक्ट की भाई हेल्पिंग वर्ब्स कौन कौन से थी? हैज और हैव। तो भाई कौन आम खा चुका है? मैं। मैं की इंग्लिश क्या हो गई? आई। आई के साथ में हैज तो आएगा नहीं, क्या आएगा? हैव। अभी वर्ब की कौन सी फॉर्म आएगी भाई? थर्ड फॉर्म। तो भाई ईट होता है खाना, eat ate eaten, I have eaten. वैसे spoken english में टेकन भी बोल देते हैं। I have eaten, मैं खा चुका हूं। ऑब्जेक्ट चाहिए तो पूछ लो क्या? अ मैंगो। ठीक है, अगर होता कि मैं आम खा चुका था तो भाई I had eaten a mango, मैं आम खा चुका हूंगा।
I had
I I shall have eaten a mango. दूसरा देखिए, वर्षा हो चुकी है। कोई भी काम जो अपने आप होता है वहां पर एक हम लोग एक अपनी तरफ से सब्जेक्ट देते हैं इट। जैसे अगले वाले सेंटेंस में भी ऐसे ही आएगा, वर्षा हो चुकी है, इट हो चुकी है। वर्षा होना रेन होता है, ठीक है, चुका चुकी आ गया तो परफेक्ट है, हैज से रिलेटेड है तो प्रेजेंट परफेक्ट है। इट के साथ में हैव तो आएगा नहीं, क्या आएगा? हैज। इट हैज। रेन होता है भाई बारिश होना, कौन सी फॉर्म आएगी भाई? थर्ड फॉर्म आएगी, तो ईडी लगा दो, इट हैज रेन्ड। और अगर ये होता कि बारिश हो चुकी थी, इट हैड रेन्ड, और बारिश हो चुकी होगी, इट विल हैव रेन्ड। अभी सात बजे हैं, यानी कि घड़ी ने सात बजाए हैं, अभी अपने आप बज गए हैं सात, ठीक है, इट आ गया, इट बजे बज, सात बजे हैं, यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट है, अभी अभी तो बजे हैं, तो इट हैज, इट हैज अगर अभी अभी है तो भाई जस्ट स्ट्राइक होता है भाई बजना, strike struck struck, right. It has just struck कितने? सेवन। तो यहां पर हैज के बजाय क्या आ जाएगा? हैड आ जाएगा और विल हैव आ जाएगा। बात सिंपल है। हम अपना काम समाप्त कर चुके हैं, देखिए करना चुके हैं, प्रेजेंट परफेक्ट है, तो कौन अपना काम समाप्त कर चुका है? हम। तो वी, वी के साथ में हैज तो आएगा नहीं, हैव आएगा, वी हैव। काम समाप्त करना क्या होता है भाई? फिनिश होता है, ठीक है। वी हैव फिनिश, फॉर्म कौन सी आएगी? थर्ड आएगी भाई। तो वी हैव फिनिश्ड, हम खत्म कर चुके हैं क्या? अपना काम, यानी कि आवर वर्क, आवर वर्क या आवर टास्क। अगर होता कि हम अपना काम खत्म कर चुके थे तो भाई we had finished our task, हम अपना काम खत्म कर चुके होंगे, we shall have finished our task, ठीक है। वह बहुत खेल चुका है, यानी कि चुका, खेलना के साथ में चुका आ गया, परफेक्ट है, प्रेजेंट परफेक्ट है। कौन खेल चुका है? वह लड़का है, तो ही, ही के साथ में क्या आएगा? हैज आएगा। प्ले होता है भाई खेलना, लेकिन फॉर्म कौन सी आएगी वर्ब की? थर्ड फॉर्म, तो ईडी आ गया। ही हैज प्लेड, क्या, कितना?
A lot, बहुत सारे क्या होते हैं? अ लोट। वह बहुत खेल चुका था, तो क्या आएगा? यानी कि चेंज होएगा तो सिर्फ एक चीज, that is all about your helping verb. He had played a lot, वह बहुत खेल चुका होगा, he will have played a lot. Yes और नो? हाँ बिल्कुल भाई। देखिएगा इसकी जो पीडीएफ है ये हमारी ऐप पर मिलेगी और ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आराम से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। कोई पैसा नहीं है, कोई चार्ज नहीं देना है आपको, और वहां से फ्री स्टडी मटेरियल पे जाइएगा और इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। तो आपका ये टेस्ट है और ये टेस्ट आपको करना है जी। ऑलराइट ऑलराइट, तो अभी अगर आप कंटिन्यू करना चाहते हैं तो बताइए, और नहीं तो हम लोग, मैं ही करवा देता हूं, इससे आगे की एक्सरसाइज आपको हम दे देंगे। वह पिछले रविवार से बीमार है, वह पिछले रविवार से बीमार है, तो यानी कि वह क्या है भाई? ही हैज बीन, क्या? ही हैज बीन इल, कब? पिछले रविवार से, सिंस लास्ट संडे। अगर ये होता वह पिछले रविवार से बीमार था तो क्या आ जाता? He had been ill since last Sunday. वह, चलो ये तो हो गए नहीं। वे यहां पांच साल रह चुके हैं, तो क्या आएगा? कौन रह चुके हैं? वे, दे हैव, क्या? दे हैव लिव्ड। अभी मुझे बताइएगा यहां पर हैव लिव्ड आएगा या हैव बीन लिव्ड आएगा? कब से? फॉर फाइव इयर्स, ठीक है। हाँ जी, हियर ये रहा, अरे दिख नहीं रहा क्या आपको? ये रहा हियर, ठीक है। उसने अपना पाठ याद नहीं किया है, देखो नहीं किया है, चुका लिया या करना, जिसके अंदर फीलिंग आएगी काम के कंप्लीट होने की, तो परफेक्ट आ गया। तो ही प्रेजेंट की बात है ना, तो हैज नॉट नहीं किया है तो ही हैज नॉट क्या? लर्न्ड, क्या याद नहीं किया भाई? अपना पाठ, यानी कि हिज लेसन, ठीक है। अगर पास्ट की बात होती तो हैज की जगह क्या आ जाता है? हैड आ जाता, और भाई फ्यूचर की बात होती तो विल हैव आ जाता। क्या वह दिल्ली जा चुका है? तो हैज ही गॉन कहां? टू दिल्ली। अगर होता क्या वह दिल्ली जा चुका था, had he gone to Delhi, क्या वह दिल्ली जा चुका होगा?
Gone
Will he have Will he have gone to Delhi?
will he
मैंने अपना पाठ याद कर लिया है, बताइएगा कमेंट सेक्शन में लिखिएगा एक बार फटाफट। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। Let's go for thumbs up. तो मैंने अपना पाठ याद कर लिया, किसने कर लिया भाई? मैंने कर लिया है। तो आई, आई के साथ में हैव आएगा, वो आपकी थर्ड फॉर्म आएगी, लर्नड। क्या याद कर लिया भाई? मेरा पाठ यानी कि माई लेसन। ये spoken english की जो हमारी किताब है उसका डे फिफ्थ है भाई। क्या आप अपना होमवर्क कर चुके हो? देखिए जब हम लोगों ने प्रैक्टिस की थी, have you done your homework, मैं अपना होमवर्क कर चुका हूं। I have done my homework, मैंने अपना होमवर्क नहीं किया है, I haven't done my homework. क्या आप जाले साफ कर चुके हो? Have you clean the webs, मैं जाले साफ कर चुका हूं। I have clean the webs, मैंने नहीं किए हैं, I haven't clean the webs, यानी थर्ड फॉर्म आई क्लीन द वेब्स, राइट। तो I hope you guys are doing well. लेकिन इसके बाद भी हमारी प्रैक्टिस है, वैसे तो ये हमारे परफेक्ट कंटिन्यूअस के हैं, लेकिन चलिए परफेक्ट कंटिन्यूअस के जो हमारे सेंटेंसेस हैं ये आपको अपनी तरफ से बनाने हैं। पीडीएफ से आप देख लीजिएगा एक बार, ये आपका टेस्ट है और फिर इनको हम अगली वीडियो में इनको डिस्कस करेंगे। So for the time being English zone YouTube channel पर अगर आप नए हैं, अभी तक, अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो make it sure you subscribe to this channel and hit the bell icon. Well, dears, uh, it was all about today's session. So once again, I'm your language trainer, Dr. rajesh risamiya right here. I'll be meeting you later on. For the time being, all the same, may luck smile on you. Have a nice time. Take care. Thank you. That's it for today's session. Thank you.